अज्यूम कीजिए 2022 में आपने सौ रुपये के हज़ार शेयर्स लिए और आपकी टोटल इन्वेस्टमेंट वैल्यू थी एक लाख रुपए। तीन साल बाद वो शेयर डबल हो गया और दो सौ रुपये का हो गया, तो आपका जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट हुआ वो हुआ हंड्रेड परसेंट। अज्यूम कीजिए एक साल बाद कंपनी ने बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं किया और शेयर प्राइस सिर्फ दस परसेंट से बढ़ा, लेकिन आपका जो इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो है वो बीस परसेंट से बढ़ा। सेम वे अगर किसी ने यहाँ पे 2025 में उस स्टॉक में इन्वेस्ट किया होता तो एक साल में सिर्फ उसको दस परसेंट का ही रिटर्न मिलता, लेकिन आपने लॉन्ग टर्म किया था इसलिए आपका रिटर्न डबल हो गया। अगर हम इसको थोड़ा और एक्सटेंड करें और देखें 2030 में अगर फिर से शेयर का प्राइस 440 हो जाता है तो आपको जो रिटर्न मिलेगा वो हो जाएगा 340 परसेंट का रिटर्न। वहीं अगर आप देखेंगे तो 2026 में जिसने इन्वेस्ट किया था उसका रिटर्न सिर्फ 100 परसेंट होगा 2030 में चार साल होल्ड करने के बाद। इन्वेस्टमेंट में पैसा तभी बनता है जब आप फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी चूज करें और उसको लॉन्ग टर्म पे होल्ड करके रखें। फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी कैसे चूज करना है उसके लिए आप मेरी फंडामेंटल एनालिसिस की प्लेलिस्ट पे देख सकते हैं। In depth fundamental analysis post करता हूं। Thank you.